Hello everyone, welcome back to my channel one vision MBBS। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Glomerular Disease के बारे में, ठीक है। और यहीं से इसी टॉपिक से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारी Renal Pathology के बारे में, ठीक है। तो देखिए इस वीडियो को पूरा देखना और अपने दोस्तों के साथ share भी करना और कमेंट में आप इस वीडियो के बारे में रिस्पॉन्स भी दे सकते हैं, ठीक है। तो देखिए Glomerular Disease इस Renal Pathology का सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा? क्लिनिको पैथोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, ठीक है। हर एग्जाम में, university exam में अगर 10 मार्क का क्वेश्चन आएगा, ठीक है, यूनिवर्सिटी में, तो ये क्वेश्चन 2 मार्क में आपको पूछेंगे ही पूछेंगे, ठीक है। किस तरह से स्ट्रक्चर करते हैं क्वेश्चन को, देखिए Glomerular Disease के बारे में पूछते हैं, मतलब कि डेफिनेशन पूछ लेते हैं, ठीक है, 1 मार्क में, 2 मार्क में क्लिनिको पैथोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पूछ लेंगे और 7 मार्क में पूछ लेंगे आपको <clears throat> आरपीजीएन है, पीएसजीएन है, या फिर नेफ्रोटिक या Nephrotic Syndrome पूछ लेंगे, ठीक है। डायबिटिक नेफ्रोपैथी पूछ सकते हैं, ठीक है, आईजीए नेफ्रोपैथी पूछ सकते हैं, क्रोनिक Glomerulonephritis पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन को स्ट्रक्चर करते हैं, मतलब कि ये क्वेश्चन आपको यूनिवर्सिटी में आता ही आता है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लिनिको पैथोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो देखिए क्लिनिको पैथोलॉजिकल क्लासिफिकेशन देखिए, उससे पहले हम समझ लेते हैं कि Glomerular Disease क्या है, ठीक है। Glomerular disease encompass a large and clinically significant group of renal disease, मतलब कि Glomerular Disease में क्या क्या आता है, उसमें आता है ग्रुप ऑफ Renal Disease, मतलब कि बहुत सारे Renal Disease मिलके क्या करते हैं, उसे हम कहते हैं Glomerular Disease, ठीक है। Glomerulonephritis और या फिर आप कह सकते हैं Bright's disease is the term used for disease that primarily involve the renal glomeruli, मतलब कि ऐसे डिजीज जिसमें रीनल ग्लोमेरुलाई में कुछ गड़बड़ है, ठीक है, कुछ गड़बड़ है, तो उसे हम कहते हैं Glomerulonephritis, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं clinicopathological classification of glomerular disease, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं Glomerulonephritis. उसको हम 3 पार्ट में डिवाइड करते हैं, Primary Glomerulonephritis, ठीक है, सेकेंडरी सिस्टेमिक Glomerular Disease और Hereditary Nephritis, ठीक है। यह 3 पार्ट में हम समझने वाले हैं। अब देखिए Primary Glomerulonephritis, ठीक है, तो सबसे पहले उसमें कौन कौन से डिजीज आते हैं वो हम समझते हैं। सबसे पहले देखिए एक्यूट Glomerulonephritis, तो एक्यूट हुआ तो क्रोनिक होगा ही होगा, तो क्रोनिक Glomerulonephritis, ये दो हो गई। एक्यूट में भी दो है, कौन कौन से, पीएसजीएन और एनएसजीएन, मतलब कि है पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल Glomerulonephritis और नॉन स्ट्रेप्टोकोकल Glomerulonephritis. अब देखिए पीएसजीएन हुआ तो आप लिख सकते हैं आरपीजीएन, पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल Glomerulonephritis, तो ये हमारा रैपिडली प्रोग्रेसिव Glomerulonephritis, ठीक है, ये हो गया खत्म।
अब हम देखते हैं एम वाले, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट खत्म होगी। अब देखिए एम वाले, एम वाले मतलब मिनिमल चेंज डिजीज, मतलब कि चिल्ड्रन में देखने को मिलता है। उसके बाद आपको याद रखना है मेम्ब्रेनस Glomerulonephritis, ठीक है, मिनिमल चेंज डिजीज। उसके बाद है मेम्ब्रेनस Glomerulonephritis, और उसके बाद एक और एम वाला है, तीन एम वाले थे है, उसमें तीसरा है मेम्ब्रेनो प्रोलिफरेटिव Glomerulonephritis. कैसे? Minimal change disease, membranous glomerular nephritis, और मेम्ब्रेनस से अब ये याद कर देंगे कौन सा, मेम्ब्रेनो प्रोलिफरेटिव Glomerulonephritis, ठीक है। अब देखिए प्रोलिफरेटिव आया तो उससे आपको ये लिखना है कौन सा प्रोलिफरेटिव, एफ वाला है कौन सा, focal and diffuse proliferative glomerulonephritis. अब देखिए फोकल एंड डिफ्यूज, तो फोकल के ऊपर से ये आप याद कर सकते हैं फोकल सेगमेंटल ग्लोमेरुलोस्क्लेरोसिस, कौन सा, फोकल सेगमेंटल ग्लोमेरुलोस्क्लेरोसिस। और इंपॉर्टेंट टॉपिक एक रह गया कौन सा, आईजीए नेफ्रोपैथी, ठीक है। ये हो गया हमारे Primary Glomerulonephritis, ठीक है। फिर हमारा सेकेंडरी सिस्टमिक Glomerular Disease, ठीक है, इसमें भी आप अच्छी तरह से आपको ये याद रह जाएंगे। जैसे ही हम Renal Pathology ख़त्म करेंगे तो ये आपको बहुत बहुत ही आसानी से रह जाएंगे, क्योंकि क्योंकि इसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हमको देखने वाले, अलग से हम पढ़ने वाला है, तो वो नाम तो आपको ऐसे ही याद रह जाएंगे, ठीक है। सबसे पहला है हमारा एस एल ई, मतलब कि ल्यूपस नेफ्राइटिस, ठीक है। फिर हमारा डायबिटिक नेफ्रोपैथी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है यूनिवर्सिटी में। फिर हमारा अमाइलोडोसिस, ठीक है। फिर है पी एन, मतलब कि पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा, ठीक है। फिर है हमारा Wegener's granulomatosis, Goodpasture syndrome, Henoch Schonlein purpura, ठीक है, सिस्टेमिक इन्फेक्शियस डिजीज है, और इडियोपैथिक मिक्स्ड क्रायोग्लोब्यूलिनेमिया, ठीक है। ये हो गई हमारे सेकेंडरी सिस्टेमिक Glomerular Disease. और लास्ट बचे हमारे Hereditary Nephritis, ठीक है। इसमें हमें सिर्फ तीन ही याद रखना है, आप फैन से याद कर सकते हैं, एफ में से फेब्रिस डिजीज, आलपोर्ट सिंड्रोम और नेल पटेला सिंड्रोम। कौन सा, Fabry disease, Alport syndrome and nail patella syndrome. तो this is the all about of clinicopathological classification. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड अपने दोस्तों के साथ share जरूर करना। और अगर आपको इस वीडियो के नोट्स चाहिए तो मैंने मेरे सोशल मीडिया ग्रुप पे की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दिया, वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। Thank you everyone, thank you for watching this video and keep watching.